नमस्कार, the HD news में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ राजमोहन सिंह। पुष्पम प्रिया चौधरी एक सनसनी के तौर पर बिहार की सियासत में एंट्री लेने वाली पुष्पम प्रिया चौधरी ने आ, अब जो है मुख्यमंत्री Nitish Kumar की नीतियों पर सवाल उठाना शुरू कर दिया है। पहले विज्ञापन देकर चर्चा में आए, फिर होर्डिंग्स, बैनर पोस्टर लगे बिहार भर में, और अब Nitish Kumar के पॉलिसीज पर सवाल उठाया जा रहा है। पुष्पम प्रिया चौधरी की जो सोशल मीडिया नेटवर्किंग है, Facebook है, Twitter है, इन सब पे अभी अभी एक पोस्ट किया गया है, आ, क्योंकि आज बिहार विधानसभा का आ, को स्थगित कर दिया गया कोरोना वायरस को लेकर, तो उसके उसी दरमियान जो है आ, ये भी बिहार सरकार ने कहा कि जो मिड डे मील बच्चों को दिया जाता है सरकारी स्कूलों में, क्योंकि 31 मार्च तक के लिए बिहार के सरकारी स्कूलों को सरकार ने बंद कर दिया है, तो बिहार सरकार ने ये कहा है कि एक साढ़े सात रुपये प्रतिदिन के हिसाब से जिन बच्चों को जो मिड डे मील जो बच्चे वहाँ खाते थे, जो स्कूल जाते थे, वो बच्चों को साढ़े सात रुपये प्रतिदिन के हिसाब से उनको पेमेंट किया जाएगा। और उसी चीज़ को मुद्दा बना लिया है पुष्पम प्रिया चौधरी ने और उसको लेकर नीतीश सरकार को साढ़े साती सरकार बताया है। पूरी खबर पे हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी सुजीत जी हैं। सुजीत सर, साढ़े साती सरकार बताया है पुष्पम प्रिया चौधरी ने Nitish Kumar की सरकार को। पहले उन्होंने खुद को मुख्यमंत्री उम्मीदवार घोषित किया, बिहार की सियासत में चर्चा का केंद्र बनी, और अब नीतियों पे प्रहार हो रहा है, मुख्यमंत्री की नीतियों पर।
देखिए, पुष्पम प्रिया का जो उन्होंने अपना एक मापदंड तय किया है, वो पूरा काम अपने उसी मापदंड के हिसाब से कर रही हैं। उन्होंने, जैसे बहुत पुरानी कहावत है ना कि आप सीधे बड़े पे वार करो तो छोटा अपने आप आपको अट्रैक्ट कर लेगा, तो उन्होंने जानबूझ के सीधे सीएम पद के लिए, आ, हो सकता है उनकी स्ट्रेटजी हो, क्योंकि वो स्ट्रेटजिक प्लानिंग वो बहुत बेहतर तरीके से अभी तक तो देखने में आ रहा है कर रही हैं। उन्होंने सीधे अपने आप को सीएम पद के लिए घोषित कर दिया। तो जाहिर सी बात है, जो आमतौर पर जो भी आते हैं राजनीति में, उनकी पहली
और सदस्यता अभियान की शुरुआत भी मुख्यमंत्री के गृह जिले नालंदा से।
वो उनकी पूरी टारगेट वही है कि अब बड़े पे वार करो, छोटा अपने आप आपको आ,
आपके बारे में बात करेगा।
हाँ, थोड़ा सा अट्रैक्ट हो ही जाएगा आपके बारे में। उन्होंने जैसे आमतौर पे किसी की पॉलिटिक्स में अगर कोई आता है तो उसकी लालसा होती है वो या तो विधायक बने या एमपी बने, मंत्री वंत्री तो बात की बात है। तो पुष्पम प्रिया ने सीधे सीएम पद के लिए पहला उनका वो था, उन्होंने अपना वो किया। अब देखिए, दूसरी बात ये है कि वो जड़ मूल के जो मुद्दे हैं, जो उनको लगता है कि ये इनसे सीधा सरोकार हो सकता है जनता का, उसको वो उठाने की कोशिश कर रही हैं।
जी।
आपने देखा होगा कि इसके पहले भी जब वो मुख्यमंत्री के गृह जिले में गई थी तो उनकी कोशिश ये थी कि वो किसानों के मुद्दे को छुए।
जी।
उन्होंने किसानों के मुद्दों को छूने की कोशिश की। कुछ किसानों से उन्होंने, जहाँ तक मेरी जानकारी है, उन्होंने बातें भी की, पर्सनल अपने लेवल पे बैठ के बातें की। उन्होंने जानने की कोशिश की किसान क्या कर रहे हैं, उनकी हालत क्या है। दूसरी बात दूसरी बात अब ये आ गई कि उन्होंने सुशासन की जो सरकार कही जा रही है उसको नया नामकरण कर दिया है साढ़े साती सरकार के नाम से। अब ये बात बिल्कुल तय है राजमोहन कि आप एक दिन में साढ़े सात रुपये अगर किसी को देंगे खाने के लिए तो वो साढ़े सात रुपये में क्या खाएगा? तार्किक रूप से अगर बातें देखी जाए तो ये बिल्कुल सही भी है कि साढ़े सात रुपये में क्या मिलेगा आपको। और वास्तविक रूप में देखी जाए तो हकीकत भी यही है, क्योंकि साढ़े सात रुपये में तो मुझे नहीं लगता है कुछ खाने पीने के लिए मिलेगा। हाँ, अब मिड डे मील का बजट क्या होता है, सरकार मिड डे मील के लिए बजट कितना तय करती है, कितना बच्चों को, कितने बच्चों का उससे फ़ायदा होता है, एडवांटेज मिलता है, ये सारी चीज़ें उसमें मिड डे मील के लिए होती हैं। अब साढ़े सात रुपये के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो साढ़े सात रुपये के हिसाब से महीने कितना हुआ, दो सौ सवा दो सौ के करीब में हुआ। अगर एक बच्चे का दो सौ सवा दो सौ के हिसाब से महीने से अगर देखा जाए खाना पीना अगर, तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई बहुत बड़ी राशि है। जाहिर सी बात है पुष्पम प्रिया ने कोशिश किया है कि आप ऐसे मुद्दों को टच करें जो सीधे सीधे एकदम लोगों से जाके उसको कनेक्ट कर सकें। बाकी तो उनकी अपनी स्ट्रेटजी है। वो अब, अब ये देखना होगा कि अगला कदम उनका क्या है पुष्पम प्रिया का।
ये जो पूरा उनका जो पोस्ट है वो हम एक बार दिखाना चाहेंगे। पोस्ट पुष्पम प्रिया चौधरी ने कुछ देर पहले किया है कि इसी देश में केरल में सरकार मिड डे भोजन बच्चों के घर तक पहुंचा रही है और बिहार में पॉलिसी निर्माण कितना अतार्किक और उसका कार्यान्वयन कितना असंवेदनशील है, इसका सबसे ताज़ा उदाहरण सरकार का ये फैसला है कि सरकारी आदेश के कारण बंद स्कूल और बंद मिड डे भोजन की एवज में भूखे बच्चों के परिवारों को साढ़े सात रुपये प्रतिदिन के हिसाब से दिए जाएंगे। साढ़े सात रुपये में आजकल कौन सा पौष्टिक भोजन मिलता है, ये सवाल किया है। और ये रुपए कब भी कब मिलेंगे, ये भी सवाल है। और तीसरा सवाल ये है कि और क्या जब तक ये पैसे नहीं मिलेंगे तब तक क्या बच्चे भूखे रहें। और इसके साथ जो बिहार सरकार ने ये चिट्ठी जो सर्कुलर है जो इस आदेश के बाद जारी किया गया उसको भी चस्पा किया है।
देखिए, ये उनका कहना सही है, साढ़े सात रुपये में पौष्टिक क्या कोई भी खाना नहीं मिलेगा।
मिड डे मील की अपनी एक मेन्यू होती है जिसमें तय होता है कि सोमवार को बच्चों को क्या खिलाना है, मंगलवार को क्या खिलाना है। तो सप्ताह के एक दिन स्कूल बंद रहता है, बाकी छः दिन के लिए मेन्यू तैयार होता है। उसमें अंडा से लेके सोयाबीन से लेके दाल चावल चोखा जो भी एक पौष्टिक मेन्यू तैयार की जाती है। अब देखना ये होगा कि साढ़े सात रुपये के हिसाब से क्या वो मेन्यू भी तैयार होता है। अगर वो मेन्यू तैयार होता है तो उसमें बच्चों की क्वालिटी क्वांटिटी देखी जाती है कि बच्चों की संख्या कितनी है। ये जो सरकार ने जो डिसीजन लिया था कि आप जो कुछ भी बच्चों को पैसे जो देने हैं, ये कोरोना वायरस को लेकर दिया गया था कि चूँकि स्कूल बंद है, मिड डे मील बच्चों को देना है, सुप्रीम कोर्ट का आदेश है ये। अगर मिड डे मील बच्चों को देना है तो आप तो ब्रेक नहीं करेंगे, तो वो, वो पैसे पैसे जो हैं, जो उन्होंने कहा कैसे दिए जाएंगे, वो पैसे जो हैं बच्चों के अकाउंट में जाएंगे, या अगर बच्चों का अकाउंट नहीं है तो उनके माता-पिता के अकाउंट में जाएंगे। ये सारी व्यवस्था की गई है, लेकिन घूम फिर के सुई वहीं पे आके अटकती है कि साढ़े सात रुपये में क्या मिलेगा। तो साढ़े सात रुपये में जाहिर सी बात है, साढ़े सात रुपये में तो कुछ मिलने वाला है नहीं। मुद्दा अच्छा है इनका, और मुझे लगता है कि उन्होंने इस चीज़ को छूने की कोशिश की है, और जिसको छूने के बाद वो दूसरी पार्टियां भी क्या उसको लपकती हैं या क्या करती हैं, फिलहाल ये तो वक्त आने के बाद देखना पड़ेगा कि क्या हो रहा है ये।
जी। तो पुष्पम प्रिया चौधरी ने एक पोस्ट किया है, बिहार सरकार ने कोरोना को लेकर जिस तरीके से तमाम पब्लिक प्लेसेस को बंद किया, बिहार के स्कूल, कोचिंग, तमाम संस्थानों को बंद कर दिया गया है, भीड़ भाड़ वाले जो जगहें हैं उन पे, क्योंकि मास्क जहाँ पे इकट्ठा होता है उसी पर जो है ज़्यादा, क्योंकि संक्रमण का खतरा मंडरा रहा है लगातार, कोरोना को लेकर एक सतर्कता जो है वो बरती जा रही है। इसी के तहत सरकार ने ये फैसला लिया कि बिहार के सरकारी स्कूल बंद रहेंगे, इकतीस मार्च तक का आदेश दिया गया है। और इसी के तहत बिहार विधानसभा में जब आज कार्यवाही जो है विधानसभा की स्थगित की गई, उससे पहले मुख्यमंत्री ने ये बताया कि जो ये पंद्रह सोलह दिन बच्चे जो स्कूल नहीं आएंगे उनको साढ़े सात रुपये प्रतिदिन के हिसाब से जोड़ के उनके घर वालों को पैसा मिलेगा। तो यही मुद्दा जो है <clears throat> पुष्पम प्रिया चौधरी ने उठा लिया है और इसे सोशल मीडिया पे पोस्ट किया है और नीतीश सरकार की नीति पर हमला किया है और इसे अतार्किक और असंवेदनशील बताया है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहें the HD news के साथ और पुष्पम प्रिया चौधरी की ये नई किस्म की पॉलिटिक्स और बिहार में उनकी जो ये एंट्री हुई है, ये नए तरीके की जो पॉलिटिक्स की शुरुआत हुई है, नए तरीके के मुद्दे लाए जा रहे हैं, मुद्दों पे बात हो रही है। पुष्पम प्रिया चौधरी के बारे में आपको क्या लगता है और उनकी जो ये पॉलिटिक्स है उसके बारे में आप क्या सोचते हैं, क्योंकि उनका लगातार उनके सोशल मीडिया ये कह रही है कि उनकी कोशिश है पॉजिटिव पॉलिटिक्स करने की, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। नमस्कार।